Hi everyone, स्वागत है आप सभी का Stay Magical Hindi पे और मेरा नाम है वैशाली। और फ्रेंड्स, ये जो रीडिंग है ये टॉरस राशि वालों के लिए है, वृषभ राशि वालों के लिए है। सन, मून और राइजिंग। अगर आपका चंद्रमा, आपका लग्न या आपका सूर्य जो है वो वृषभ है तो आप ये रीडिंग देख सकते हैं। अक्टूबर मंथ में आपकी लव लाइफ, करियर में क्या आने वाला है और साथ ही साथ भगवान, एंजल्स, अल्लाह आपको क्या मैसेज या गाइडेंस देना चाहते हैं। और फ्रेंड्स, अगर आप कोई पर्सनल रीडिंग कराना चाहते हैं तो आप मुझे मेरे व्हाट्सएप नंबर पे मैसेज करके पर्सनल रीडिंग करा सकते हैं। आप मुझे मेरे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, अदर दूसरी जो टैरो कार्ड रीडिंग्स होती हैं उनके लिए। तो चलिए आपकी रीडिंग स्टार्ट करते हैं। सो टॉरस, सबसे पहले हम आप लोगों के लव कार्ड्स देखेंगे और टैरो कार्ड्स देखेंगे और एंजल कार्ड्स जो है वो हम बाद में देखेंगे। सबसे पहले कार्ड हमारे पास है यहाँ पे two of pentacles, then we have shadow side जो कि डेविल होता है in reverse. We have the ace of swords का कार्ड आया है हमारे पास यहाँ पे। We have the sun card, we have the two of cups, we have the four of wands. Okay Taurus, आप में से काफ़ी लोगों की मुझे शादी होते हुए दिखाई दे रही है इस मंथ में। I am sure अब आपको कार्ड विजिबल होंगे टॉरस। ओके, उसके अलावा मुझे दिखता है कि हम पहले लव कार्ड्स निकाल लेते हैं। We have the soulmate, हमारे पास यहाँ सोलमेट का कार्ड आया है। उसके बाद हमारे पास यहाँ पे है this could be the one, ये पर्सन ऑलरेडी हो सकता है आपकी लाइफ में हो। और उसके बाद है attraction, you attract romantic love by fully enjoying it. हम अपनी लाइफ में लव को तब अट्रैक्ट करते हैं जब हम लव को अकेले भी इंजॉय करते हैं। ओके, सो ये कार्ड जो है मुझे टॉरस आप लोगों के लिए बताते हैं बहुत स्ट्रांगली कि आप कोई मेजर, कोई बहुत बड़ा डिसीजन लेने वाले हैं अपनी लव लाइफ को लेके इस मंथ में, अक्टूबर के मंथ में। कुछ लोगों के लिए मुझे ऐसा लगता है कि जो लोग पहले सिंगल है उनकी बात कर लेते हैं, क्या आप बहुत टाइम से किसी चीज़ को लेके कंफ्यूज है या दो चीज़ों को बैलेंस करने की कोशिश कर रहे हैं, उसको लेके आप कुछ ना कुछ डिसीजन जो है वो लेने वाले हैं। यहाँ पे शेडो साइड का कार्ड रिवर्स में जो कि बहुत अच्छी बात करता है कि हो सकता है कि आप बहुत टाइम से किसी एक तरीके के ना नेगेटिव पैटर्न में हो, मतलब कि लाइफ में एक सेम चीज़ जो है वो बार बार रिपीट हो रही है, बार बार ऐसे लोग आ रहे हैं आपकी लाइफ में जो आपको कुछ अच्छा नहीं देना चाहते या आपको लव नहीं देना चाहते या आपको ऐसा महसूस कराते हैं कि आप लव डिज़र्व नहीं करते। तो अब आप उस साइकिल से बाहर आने वाले हैं अक्टूबर के मंथ में। आप कुछ ना कुछ बहुत बड़ा डिसीजन लेने वाले हैं, अपनी लाइफ में कुछ चेंज लेके आने वाले हैं, जिससे आपका आगे का रास्ता मुझे खुलता हुआ दिखाई दे रहा है। मुझे एक लव में न्यू बिगनिंग दिखाई दे रही है। या तो आपको अक्टूबर के मंथ में कोई पर्सन मिलने वाला है जिसके साथ आपका एक अच्छा रिलेशनशिप बनने वाला है, बहुत स्ट्रांग। हो सकता है आपकी उस पर्सन से शादी भी हो जाए आगे जाके, ये मुझे कार्ड्स में दिखाई दे रहा है। जो लोग ऑलरेडी ही रिलेशनशिप में हैं, मुझे ऐसा दिखता है कि रिलेशनशिप में हो सकता है स्टार्टिंग में किसी बात से आपका लड़ाई झगड़ा हो सकता है, लेकिन उसका एक रीज़न होगा।
और रीज़न ये होगा कि जो चीज़ें एक टॉक्सिक हो जाती है ना कभी कभी रिलेशनशिप में, जो नेगेटिव चीज़ें होती हैं, जो ख़राब चीज़ें होती हैं, वो उनसे आप बाहर आओगे अक्टूबर के मंथ में। हो सकता है उस चीज़ को लेकर झगड़ा भी हो आपका आपके पार्टनर के साथ, उस चीज़ से बाहर आओगे। अगर आप लोग सेपरेशन में हो तो बहुत सारे लोगों का मुझे यहाँ पे रीयूनियन दिखाई दे रहा है अक्टूबर मंथ में टॉरस राशि वालों के लिए, स्पेशली जिनका लग्न टॉरस है और जिनका चंद्रमा टॉरस है, उनके लिए मुझे मून जिनका टॉरस है बहुत स्ट्रॉन्ग दिखाई दे रहा है। We have the sun, we have the two of cups and four of wands again. बहुत स्ट्रॉन्ग चांसेस है कि या तो एक बहुत और सॉलिड आपका रिलेशनशिप बनने वाला है आपके पर्सन के साथ, या हो सकता है कि कोई ऑलरेडी पर्सन कुछ लोगों की लाइफ में है, उनके साथ उनका रिलेशनशिप बनने वाला है, शायद पहले ना हो, या ये पर्सन एकदम से आपकी लाइफ में आ सकते हैं, जो मुझे यहाँ पे कार्ड दिखा रहा है। और कार्ड ये भी कहता है कि इस मंथ में जो भी पर्सन आपकी लाइफ में आए, लव लाइफ में न्यू पर्सन, तो जस्ट एंजॉय your life, अपनी लाइफ को एंजॉय करें, क्योंकि ये पर्सन जो है कहीं ना कहीं आपको उस दिशा में ले जाएगा जहाँ पे आपको ट्रू लव जो है अपनी लाइफ का मिलेगा, जो मुझे यहाँ पे कार्ड्स बता रहे हैं। क्योंकि देखिए ये जनरल रीडिंग है तो सबके लिए अलग अलग चीज़ें आती हैं, तो बहुत सारी आ रही हैं, तो मैं आपको वो सारी चीज़ें जो है यहाँ पे बता रही हूँ फ्रेंड्स। तो चलिए अब हम बढ़ते हैं आपकी करियर एंड वर्क की तरफ, और एंड में हम लव से रिलेटेड या करियर से रिलेटेड जो भी गाइडेंस एंजल्स आपको देना चाहती हैं हम वो देखेंगे। सो चलिए टॉरस, चलिए आपका देखते हैं करियर कैसा रहेगा अक्टूबर के मंथ में। प्लीज़ यूनिवर्स, टॉरस के लिए अक्टूबर के मंथ में उनका करियर जो है वो कैसे रहने वाला है, प्लीज़ हमें बताइए। ओके, सो हमारे पास यहाँ पे है two of wands, we have the knight of pentacles, we have the emperor in reverse. कैसा रहेगा इनका करियर टॉरस का? We have the eight of wands in reverse, four of cups. Okay, हो सकता है टॉरस आपको अक्टूबर के मंथ में करियर को लेके थोड़ी सी कंफ्यूजन रह सकती है। आप चाहते तो हो कुछ स्टेबल हो, स्टेबल चीज़ें आएंगी भी आपकी लाइफ में, लेकिन धीरे आएंगी। अक्टूबर का महीना थोड़ा सा स्लो चलेगा करियर में, पैसों को लेके या चीज़ों को लेके बहुत जल्दी जल्दी रिजल्ट नहीं मिलेगा, जो मुझे यहाँ पे कार्ड्स दिखा रहे हैं। लेकिन ये दिखा रहे हैं कार्ड्स की एंड में आपको एक इमोशनल सेटिस्फेक्शन हो सकती है, या आपकी कोई विश फुलफिल हो सकती है, आपकी कोई भी एक विश है वो पूरी हो सकती है। ये भी दिख रहा है कि करियर को लेके स्ट्रेस भी रह सकता है, कार्ड्स मुझे बता रहे हैं। करियर को लेके बर्डन भी हो सकता है। हो सकता है आपको लगे कि आपके पास कोई अपॉर्चुनिटी नहीं है लाइफ में आगे बढ़ने के लिए, या आप चाह के भी लाइफ में आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं, स्पेशली करियर और वर्क में कोई फैसला नहीं ले पा रहे हैं, डिसीजन नहीं ले पा रहे हैं, और चीज़ें जैसे आपने सोची है उस हिसाब से आप कर नहीं पा रहे हैं। इस तरीके से कार्ड्स दिखा रहे हैं। लेकिन कार्ड्स ये भी बताते हैं कि चीज़ें जो है शायद आपको दिख नहीं रही हैं, लेकिन धीरे धीरे आप प्रोग्रेस कर रहे हो, धीरे धीरे आप लाइफ में आगे बढ़ रहे हो, जो मुझे कार्ड्स यहाँ पर दिखा रहे हैं टॉरस राशि वालों के लिए। ये भी हो सकता है किसी चीज़ को लेके आप लोगों को कन्फ्यूजन हो, और इसी वजह से थोड़ा सा चीज़ें जो हैं वो डिले हो रही हैं, थोड़ा सा चीज़ें जो हैं वो धीरे धीरे चल रही हैं। बट मुझे ऐसा लगता है कि ये जो कुछ भी हो रहा है आप लोगों को कुछ स्पेशल लेसन देने के लिए हो रहा है, कुछ सिखाने के लिए हो रहा है, सही डायरेक्शन पे ले जाने के लिए हो रहा है, जो मुझे यहाँ पे कार्ड्स आप लोगों के दिखा रहे हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, आप लोगों का करियर को हटा के अब हम देखते हैं आपकी गाइडेंस। तो हमारे पास है surrender to divine, we have easy does it, communication is the key. Surrender to divine का कार्ड जो है फ्रेंड्स यहाँ पे बात करता है just go with the flow, कि चीज़ों के बारे में बहुत ज़्यादा उनको कंट्रोल करने की कोशिश मत करो, या बहुत होता है ना कि कभी कभी हम ओवर थिंकिंग करके या बहुत ज़्यादा सोच के ही चीज़ें ख़राब कर लेते हैं। तो this card talks about कि बहाव के साथ जाना सीखिए, थोड़ी चीज़ें जो हैं वो भगवान पे, अल्लाह पे, गॉड पे छोड़ दें, कि थोड़ा सा ट्रस्ट रखें कि जो होगा सही होगा, ऐसा थोड़ा सा आप छोड़ दें, क्योंकि आप हो सकता है अक्टूबर के मंथ में किसी चीज़ को लेके आपको थोड़ा स्ट्रेस हो सकता है। यहाँ पे कार्ड है ईजी डज it. ये कार्ड जो है यहाँ पे बात करता है there is no need to hurry or force things to happen, everything is occurring in perfect timing. किसी भी चीज़ की जल्दबाजी मचाने की ज़रूरत आपको बिल्कुल भी नहीं है, जो कुछ भी हो रहा है बिल्कुल सही टाइम के, सही समय के हिसाब से हो रहा है, आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। ये आपकी एंजल्स का मैसेज है अक्टूबर मंथ के लिए। We also have this card communication is the key, और ये कार्ड जो है वह बात करता है कि लोगों से बात करना, अपनी भावनाओं को व्यक्त करना, अपनी इमोशंस को एक्सप्रेस करना, वो आपको बहुत हेल्प करेगा, कहीं ना कहीं आपको लाइफ में क्लैरिटी दिलाएगा अक्टूबर के मंथ में। हो सकता है कि आपके बहुत सारे रिलेशनशिप जो है वो बेटर हो जाए अगर आप ठीक से कम्युनिकेट करें, जो आपके दिल में है, दिमाग में है, वही सामने वाले व्यक्ति को, पर्सन को बोले, तो आपके करियर में और आपकी लव लाइफ में इससे काफ़ी इंप्रूवमेंट आएगी, जो यहाँ पे कार्ड्स बता रहे हैं। तो फ्रेंड्स, अगर ये रीडिंग आप लोगों से मैच करती है, रेजोनेट करती है, तो प्लीज़ मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन बॉक्स के थ्रू, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thank you so much.